सो फाइनली इग और सी मैच ने अपने 26 मेंबर्स का स्क्वाड रिलीस कर दिया है जो कि AFC Asian Cup का स्क्वाड है अफकोर्स एंड फाइनली महुरत निकल गया था आज जब स्क्वाड अनौंस करना था इग और सी मैच ने स्क्वाड की स्क्वाड की स्टेंथ वीकनेश एंड क्या एक प्रिडिक्टेड लाइन अप हो सकती है अगेंस ऑस्टेलिया है वेलकम बैक तो मैं चैनल अगर आप चैनल पर पहली बारी आए वो तो मेक शूर्यू सब्सक्राइब तो इस चैनल क्योंकि यहां पर आपको इंड इंडियन फूटबॉल टीम का फाइनली स्क्वाड आ चुका है AFC अशियन कप का एंड नो डिसपोइंट्मेंट्मेंट्स इन इस स्क्वाड तो वी सीन क्योंकि देखा जाए तो यही एक रियलिस्टिक स्क्वाड था एंड इग और सी मैच नहीं है जो 26 मेंबर सेलेक्ट कर लिए बट जो हमारे पास रिसोर्सेस थे वो काफी ज्यादा कम थे काफी प्लेयर्स हमारे इंजाड है वी ओल नो दैड आशिक कुरूनियन अनवर अली जिकसन सिंग जिकसन सिंग लग रहा था एक टाइम पे आज से 10-15 दिन पहले के AFC Asian Cup के स्क्वाड में आ जाएंगे क्योंकि सहाल की जो हम सबको पता है एक टेकनिकल प्रूवन प्लेयर हो तो जितना भी वह फिट होगा आई थिंक के वह ऑस्टेलिया के मैच में उत्रेगा अगेंस ऑस्टेलिया अगर वह स्टार्टिंग 11 में ना हो बट अगर वह सेकंड हाफ में भी आ जाए अगेंस चूस भी उसको रहते ही है शुरुवाद से बट अपार्ट फ्रॉम अपूया सुरेश दिपक टांगडी अगर मैं बात करूं दिपक टांगडी एक एक साइटिंग प्लेयर जरूर है बट आई डूंट थिंग के ज्यादा उनको मिनिट्स मिलेंगे इस AFC Asian Cup में सेम विद प उस्ट्रेलिया वो प्रितम को टाल एंड संदेश जिंगन की ही होगी सेंटर बैक पेरिंग इसी लिए शायद लिया है एक और सी मैच नहीं क्योंकि अगर आप देखो तो लाल चुंग नूंगा मैताब सिंग यह सब अभी काफी यंग है एंड सेंटर बैक पेरिंग में सेंटर बैक पेरिंग होगी बाकि अगर इस सेट देखा जाए तो निखिल पुजारी अकाश मिश्रा गुरपरीट सिंग संदू तो यह मारी जो डिफेंस लाइन है वो काफी सौटेड है हाला कि इसमें अगर अनवर अली होते हैं तो काफी एक गेम चेंजिंग हमारे लिए कैंपेइन हो सकता था जरूर अगर इसमें होते जिकसन सिंग भी आशिक करूनियन भी बट अभी जो लिमिटेड सोर्सेज है मारी उसमें अगर हम बात करें लालें जौला चांते महेश जो हमारे प्रॉबेबल्स भी थे और श्योर शॉर्ट वो स्टार्ट भी करेंगे उस् अधिम्स प्लेयर्स जिनको उन्होंने मर्ली का कंक्स कप में खिला ता जिनको उन्होंने वर्ल्ड कौलिफायर क्वायर में चैंपेंशिप में जो प्लेयर से कैम में उनी को वह लेके गए आगे ऐसिंट कप में हाला कि अभी 10-12 दिनका टाइम है हमारे पहले मैच में जो कि है अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया तेरा जैनुवरी को सहल उस तक फिट हो गए तो काफी एक अच्छी बात है बट उसके इलाबा भी अगर देखा जाए तो अनिरू थापा अगर मैं बात करूं सुरेशिंग वांजाम ब्रेंडन फर्नेंडेस काफी अच्छे प्लेयर्स हैं चैनलिटी कम है जो कि ऐस्टेलिया के अगेंस्ट हमारे को नुकसान दायक हो सकती है क्योंकि उनके प्लेयर नके प्लेयर्स फिजिकल भी अगर आप उसबेकिस्तान के प्लेयर्स देखो इतने लंबे नहीं है वह बट फिजिकल अबिलिटी उनकी काफी ज़ाद है एंड या hard on the ball hard tackles हमारे को उस्बेकी प्लेयर्स से देखने को मिलेंगे जब उनके अगेंस्ट मैच होगा सेम विद सीरिया सीरिया के प्लेयर्स भी इतने लंबे उचे नहीं है बट उनकी पोजेशन बेस्ट फुटबाल होगी एंड दे प्ले रफ फुटबाल एट टाइम्स एंड सीर सरे को है यही इसकौर्ड यहां और अपर ऑस्टेलिया जैसी टीम के उजबेकिस्टान जैसी टीम सीरिया जैसी टीम के हमारे को clinical होना पड़ेगा तीनों oppositions के अगेंस्ट इसलिए हमने ट्रैवर सिंक्लेर को अपनी managing staff में लाएं हम but let's hope for the best के हम round of 16 में पहुचें या फिर हम तीनों teams में से किसी एक दोख्या अगेंस्ट अगर हम points लेके आते हैं तो हमारे लिए वो बहुत बड़ा plus बहुत बड़ा motivating factor हो गए इस एफसी campaign से डू लेट में know your predictions के हम कैसा squad आप यह देखते हो अच्छा squad है और अच्छा squad हो सकता था कौन से players है ऐसे जो आप देख देख देखना चाहते थे इस team में जो नहीं है फिलाल आई नो जे गुपता कैसे players इशान पंडिता है squad में जे गुपता नहीं है देखा जाए तो काफी ऐसे players है जो add होने चाहिए थे बड़ नहीं है वह भी क्योंकि experience के साथ गई है यह और स्टी मैच डूलेट में